बाबा लोग आज बात करेंगे ऐसे क्रिएचर के बारे में जो आगे जाकर the rings of power show को बहुत इंटरेस्टिंग बनाने वाला है और ड्वार्फ्स और एल्व्स दोनों की लुटिया डुबाने वाला है। जी मैं बात कर रहा हूं Balrogs के बारे में, क्योंकि अगर बुक्स का सहारा लें तो खाजादूम के माउंटेन्स को मिथ्रिल की और ज्यादा खुदाई करने के लिए यानी माइनिंग करने के लिए ये Balrogs थ्योरी जिम्मेदार मानी जाती है। और हमने एपिसोड फाइव में वो आहट भी सुनी जब डिसा भटकते भटकते माउंटेन के उस कोने पर पहुंच जाती है जहां उसे एक क्रिएचर की आवाज भी सुनाई देती है और हो ना हो वो Balrogs ही होने वाला है। तो बाबा भी जानते हैं कि ये क्या क्रिएचर है और इसका क्या रोल होने वाला है और ये कितना पावरफुल होने वाला है आगे जाकर। तो उससे पहले वीडियो को एक लाइक, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। शुरू करते हैं बाबा। Balrogs का ओरिजिनेशन फर्स्ट एज में हुआ था और सात मायर में से ये तीन थे जो मॉर्गोथ की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर फंस गए थे और इन्हें कहा गया ओमायर यानी डेमन्स, और ऐसे दरिंदे बन गए जो आग की लपट निकलती है और काला धुआं का लिबाज ओढ़ते हुए दिखने को मिलते हैं। ऐसा शैतान जो आसानी से मरते भी नहीं है और वेलिनोर की तबाही में इनका बहुत बड़ा हाथ है। मॉर्गोथ ने शुरू से ही इनका बहुत इस्तेमाल किया। वेलिनोर में दो पेड़ इन्होंने नष्ट कर दिए थे जो एल्व्स के लिए पावरफुल हब माना जाता है, जिसका मिथ्रिल बाद में माउंटेन्स में समा गया था और वही मिथ्रिल खाजादूम के माउंटेन में अब पाया जा रहा है। पहले पहले इनका निवास आयरन माउंटेन्स था। बैटल ऑफ पावर में हारने के बाद इन्हें एंगबैंड भेज दिया गया जिसे आयरन प्रिजन भी कहा जाता था, लेकिन बाद में ये डार्क लॉर्ड मेलकॉर यानी मॉर्गोथ की राजधानी बन गया और किला बन गया और पावरफुल हब बन गया मॉर्गोथ का। वेलिनोर में तबाही करने के बाद मॉर्गोथ Balrogs को लेकर मिडिल अर्थ कॉन्क्वर करने के लिए आया, लेकिन यहाँ कई बार एल्व्स से लड़ने के बाद उसे फेलियर ही मिला, क्योंकि फीनर और उसका सन मैधरस जैसे एल्व्स वॉरियर इनके लिए बैरिकेड्स का काम कर रहे थे। और फर्स्ट एज की last war, war of wrath में Balrogs मारे गए एक को छोड़कर, जो वहां से भाग निकलकर खाजादूम की पहाड़ी में जाकर छुपने में सफल हुआ। उसके बाद सेकेंड एज में इनके एक्टिव होने की खबर सुनने में तो आई थी अकॉर्डिंग टू बुक, लेकिन शो में सेकेंड एज में ही Balrogs का अच्छा मेंशन करते नजर आ रहे हैं मेकर्स, जो अभी हमने फिफ्थ एपिसोड में देखा। हाँ, बुक में दिखाया गया है थर्ड एज में जब खाजादूम में माइनिंग करी जाएगी मिथ्रिल की, तब इस Balrog को ढूंढा जाएगा जिसे ड्यूरिन्स बेन कहकर जाना जाएगा उसका नाम। बाद में ये खाजादूम में तबाही मचाएगा और ड्वार्फ्स को वहां से भागने पर मजबूर भी कर देगा। और इसकी लास्ट फाइट होगी गैंडोल्फ the grey से, और खाजादूम ब्रिज में ये दोनों लड़ते वक्त पाताल लोक पर पहुंच जाते हैं। लेकिन इस जंग का अंत होता है जिराकजिगिल में, जो मिस्टी माउंटेन्स में एल्व्स की हाई पीक पॉइंट मानी जाती है। कहा जाता है तीन नॉन Balrogs थे जिनका नाम था गॉथमॉग, जिसे फर्स्ट लॉर्ड ऑफ Balrog कहा जाता है, सेकंड is लुंगोर्थिन जिसे सेकंड लॉर्ड ऑफ Balrog कहा जाता है, थर्ड is ड्यूरिन्स बेन जिसके थर्ड एज में देखा गया था। लेकिन the rings of power series में ऐसा लग रहा है ये सेकंड एज में ही देखने को मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ कहानी अभी सेकंड एज की ही चल रही है। काफी पावरफुल क्रिएचर थे जो इंसानों और एल्व्स के दो गुना साइज का था। बुक में ये मेंशन है, बट हमें जब last Lord of the Rings movie में देखा था तो काफी ज्यादा हैवी साइज था इसका, जाइंट साइज कहते थे। इनके पंख भी थे जो हमने पिछले Lord of the Rings movie में भी देखा था लास्ट गैंडोल्फ से लड़ते वक्त। ये भी कहा जाता है कि ये फर्स्ट एज की लड़ाई में इन्हें ड्रैगन्स की सवारी करते हुए देखा जाता था।
तो बाबा अभी मजा आने वाला है Lord of the Rings the Rings of Power में, क्योंकि इसका मेंशन हो चुका है और हो ना हो सिक्स्थ एपिसोड में शायद इसकी एक भनक और झलक देखने को भी मिल जाए। तो कौन कितना एक्साइटेड है इसके लिए नीचे कमेंट बॉक्स ओपन है, जरूर बता के जाना। और भी Balrog से रिलेटेड कुछ बातें अगर मैं भूल गया हूँ, नहीं बता पाया हूँ, तो नीचे कमेंट बॉक्स ओपन है, जरूर बता के जाना, डिस्कस जरूर करके जाना। बाकी यहाँ तक पहुंच गए हो तो उसका मतलब वीडियो पसंद आई, पसंद आया लाइक कर दीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और नेक्स्ट वीडियो किस कैरेक्टर पे बना सकते हैं बाबा, बहुत कुछ है the Lord of the Rings में, तो जरूर बता के जाना ताकि मैं ईजिली उस चीज़ पे डिटेलली रिसर्च करके एक अच्छी वीडियो आपके लिए बना पाऊँ। मिलते अगली वीडियो पर, जय हिंद।